नमस्कार आप देख रहे हैं गुड मॉनिंग टीवी और मैं हूँ आपके साथ चवी इस वक्त की एक बड़ी ख़बर इस न्यूस कैपसुल में ख़बर ये है कि मध्युपदेश कॉंगर्स के एक दिगज नेता ने कहा है कि मुझे टिकेट नहीं चाहिए मैं चुनाव हार जाओंगा आपको बता दे कि लोग सुबा चुनाव से पहले कॉंगर्स अपनों में ही घिर्ती नजर आ रही है कॉंगर्स के एक नेता ने फेसबुक में एक लेटर पोस्ट करते हुए लोग सुबा चुनाव से अपनी दावेदारी वापस की है उन्होंने कह मैं चुनाव नहीं लड़ना चाहता क्योंकि मैं चुनाव हार जाओंगा पवही के पूर विधायक मुकेश नायक ने फेसबुक पेज पर लेटर लिखा है उन्होंने कहा है कि वे चुनाव नहीं लड़ना चाहते आगे लेखा है कि ये उनका कोई त्याग नहीं है बलकि व का कैसा विक्रत स्वरूप है इसके एक दिन पहले दमों खजुराहों संसरी सीट के संबंध में लेखे एक पत्र का लेख भी नायक ने किया पत्र में उन्होंने सुजाग दिया था कि सीट से बहुत लोग टिकेट मांग रहे हैं ऐसे में संगछन को चाहिए कि सभी को कारेलाय में आमंतुत कर चर्चा कर श्रेष्ट नाम चयन करें मीडिया से चर्चा के दरान नायक ने सुविकार किया कि दोनों ही पत्र उन्होंने लिखे हैं उन्होंने कहा कि पहले दूसरा पत्र इसलिए लिखा कि लोग समझें कि मैं लोकसभा के लिए दावेदारी नहीं कर रहा ह सामरिक महत्व आंतरिक सुरक्षा देश के समावेशी स्वरूप को समतापूर्ण समाज रश्णा के छेत्र में उनके क्या विचार है ये राश्टी और अंतराश्टी मंच है चुनाव जीतने के बाद लोकसभा में क्या कहेंगे हम लोधी हैं ठाकुर हैं ब्रामन हैं कुर्मी हैं यादव हैं यह अर्तियंत हास्यास पद है मैं अपील करता हूं कि बुंदेल खंड अपनी राजनिते के क्रश्टा को बचाएं माना जा रहा है कि मोगेश नायक ने इस लैटर के सहारे अपनी सरकार और मुख्युमंती कमलनाथ पर निशाना साधा है तो इस न्यूस का अगे किया बेट्स खास खबरों और स्पेशल रिपोर्ट्स के लिए निरंतर बने रहे है गुड मॉनिंग टीवी के साथ नमस्कार